किसी भी व्यक्ति ने loan moratorium का लाभ लिया है तो वो अपनी बची हुई रकम का भुगतान कैसे करें। दोस्तों, loan restructuring के अलावा आपके पास तीन विकल्प है कि जिसके द्वारा आप अपनी लोन की EMI को chuka payenge. इकतीस अगस्त यानी कि छः महीने के लिए दी गई loan moratorium की अवधि अब खत्म हो चुकी है। दोस्तों, अब हमें एक सितंबर से अपनी ली हुई लोन की EMI आरबीआई के रूल से चुकानी पड़ेगी। दोस्तों, सबसे पहला विकल्प है कि आप अपने नज़दीकी बैंक या नॉन फाइनेंशियल बैंक के पास जाएं और अपने Lender se उस रकम को outstanding loan की रकम में जुड़वा लें, जिससे उनके लोन की रीपेमेंट की बची हुई अवधि में हर महीने को EMI बढ़ जाएगी। और दोस्तों, दूसरा विकल्प यह है कि अपनी लोन की अवधि ही बढ़वा लें, जबकि EMI देने के अतिरिक्त अवधि इस बात पर भी निर्भर करेगी कि उन्हें कितने समय में लोन की EMI रीपेमेंट करना है और इस पर उन्हें किस दर ब्याज देना पड़ रहा है। अब उधारकर्ताओं के पास तीसरा विकल्प यह भी है कि वो moratorium की अवधि के दौरान जुड़ने वाले ब्याज को वो अलग लोन में तब्दील करा लें। जो उधारकर्ता अभी भी लिक्विडिटी की समस्या से जूझ रहे हैं वो loan restructuring का फ़ायदा ले सकते हैं। यदि उधारकर्ता के पास पर्याप्त रकम है तो वो loan moratorium के दौरान बची हुई रकम को एक ही बार में जमा कर सकता है। इसके बाद पहले की तरह ही EMI भरना शुरू कर सकेंगे। और उधारकर्ता बची हुई महीनों के लिए EMI को बढ़ाना चाहता है तो उन्हें पहले की तुलना में ज़्यादा EMI चुकानी होगी। दोस्तों, हम एग्जाम्पल की मदद से समझ लेते हैं कि कि किसी व्यक्ति ने 20 साल के लिए 50 लाख रुपया का लोन लिया और इस पर साढ़े आठ फीसदी की दर से ब्याज देना पड़ रहा है और उस व्यक्ति ने अप्रैल से अगस्त छः महीने तक loan moratorium का लाभ लिया है। moratorium के पहले उस व्यक्ति को 240 EMI चुकानी थी। EMI की रकम तैंतालीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे रुपये थी और कुल ब्याज चौवन लाख तेरह हज़ार आठ सौ नवासी रुपये का है। अब पाँच महीने तक moratorium का लाभ लेने के बाद कुल ब्याज चौंसठ लाख बयासी हज़ार चार सौ सत्तर रुपये देना होगा। इस प्रकार उन्हें दस लाख अड़सठ हज़ार चार सौ इक्यानवे रुपये का अतिरिक्त ब्याज देना पड़ रहा है। ऐसे में अगर वह व्यक्ति moratorium का लाभ लेने के बाद पहले की अवधि में ही अपनी EMI बढ़वाकर रीपेमेंट का विकल्प चुनता है तो उसे हर महीने पैंतालीस हज़ार तीन सौ सोलह रुपये की EMI देनी होगी। उधारकर्ता के पास एक विकल्प यह भी है कि वो EMI न बढ़ा बढ़ाकर बल्कि लोन की अवधि ही बढ़वा ले। ऐसी स्थिति में उन्हें 240 EMI की जगह 270 EMI चुकानी होगी। इसका मतलब हुआ कि EMI न बढ़ाकर लोन की अवधि बढ़ाने पर उन्हें 30 महीने यानी कि ढाई साल तक अतिरिक्त EMI चुकानी पड़ेगी। आरबीआई गवर्नर शक्ति दास जी ने कहा कि जो उधारकर्ता 30 मार्च से पहले लोन की EMI सही ढंग से रीपेमेंट किया है किए हैं तो वो loan restructuring का फ़ायदा ले सकते हैं और जिसने किसी प्रकार का डिफ़ॉल्ट किया है उसे loan restructuring का फ़ायदा नहीं मिल सकता है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। jai hind, jai Bharat.